वर्ल्ड कप में विजय रथ पर सवार टीम इंडिया के पास अब मौका है कि वो इंग्लैंड के खिलाफ होने वाले 29 अक्टूबर यानी कि आज के मैच में फेरबदल कर सकती है। टीम इंडिया यह मैच लखनऊ के भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियम में खेलेगी। ऐसे में एक बड़ा सवाल उभर रहा है कि क्या टीम इंडिया इस मुकाबले के लिए कोई फेरबदल करेगी। जी हां, न्यूजीलैंड के खिलाफ 22 अक्टूबर को धर्मशाला में टीम इंडिया ने हार्दिक पांड्या की इंजरी और शार्दुल ठाकुर के खराब फॉर्म के कारण मोहम्मद शमी और सूर्य कुमार यादव को मौका दिया था। पांड्या टीम के आने वाले कई मैचों से बाहर रह सकते हैं। ये टीम इंडिया के लिए एक बड़ा सिरदर्द बनता हुआ जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से हार्दिक पांड्या बीच के ओवर में आकर बॉलिंग करते थे या बीच के ओवरों में आकर अपने बैटिंग से लोगों को प्रभावित करते थे, ऐसे में हार्दिक पांड्या का टीम में ना होना, आप ये कह सकते हैं पूरी टीम संयोजन को वो बिगाड़ कर रख दिया है। हार्दिक पांड्या के टगने में ग्रेड ए लिंगामेंट फटने की आशंका के कारण वर्ल्ड कप के अन्य मैचों में उनकी भागीदारी डवाडोल नजर आ रही है, यानी कि उनकी जो खेलने की स्थिति है, उनकी चोट की वजह से अभी वो आप ये कह सकते हैं कि कुछ उम्मीद ये भी जताई जा रही है कि वो खेलेंगे, लेकिन डॉक्टरों का ये कहना है कि अभी कुछ मैचों में वो खेल नहीं पाएंगे, यानी कि भारतीय टीम से जुड़ नहीं पाएंगे। ऐसे में इस बात की बड़ी संभावना है कि टीम इंडिया न्यूजीलैंड के खिलाफ उतरी प्लेइंग 11 को ही मैदान में उतार सकती है या सूर्या को मौका मिल सकता है। यानी कि आप ये भी कह सकते हैं कि सूर्या को मौका मिलेगा, क्या शमी का खेलना तय होगा? जी हाँ, हार्दिक पांड्या बांग्लादेश के खिलाफ 19 अक्टूबर के हुए मैच में 3 गेंद फेंकने के बाद इंजर्ड हो गए थे। इसके बाद उनकी जगह विराट कोहली ने तकरीबन 6 साल बाद गेंदबाजी की और मात्र 3 गेंद फेंके थे। फिर पांड्या मैदान पर लौटे थे। इसके बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच में सूर्य कुमार यादव ने मात्र 2 रन ही बनाए थे। सूर्या को हार्दिक की जगह मौका मिला था, हालांकि सूर्या उस मैच में कीवी टीम के खिलाफ कुछ कर नहीं पाए और विराट कोहली संग 1 रन चुराने के चक्कर में बदकिस्मती से रन आउट हो गए थे। सूर्या का न्यूजीलैंड के खिलाफ वो मैच वर्ल्ड कप का डेब्यू मैच था। ऐसे में उनका वर्ल्ड कप डेब्यू काफ़ी अनलकी रहा, लेकिन इस बात की पूरी संभावना है कि Rohit Sharma इंग्लैंड के खिलाफ सूर्या को मौका देंगे, क्योंकि सूर्या जिस लेवल के प्लेयर हैं वो किसी भी मैच में किसी भी टाइम किसी भी गेंदबाज के पसीने छुड़ा सकते हैं। जिस तरीके से आपने देखा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उनका कितना अच्छा रिकॉर्ड है, विश्व के नंबर 1 बल्लेबाज भी हैं, लेकिन वनडे फॉर्मेट में आते ही कहीं ना कहीं उनके पास कुछ परेशानी है। ऐसे में टीम मैनेजमेंट, कप्तान Rohit Sharma, कोच राहुल द्रविड़ एक बार फिर से हो सकता है आज के मैच में सूर्या को एक बार फिर से जगह दें या सूर्या के ऊपर एक बार फिर से विश्वास जताएं। अगर बात की जाए 2023 वर्ल्ड कप के अपने पहले ही मैच में पंजा जड़ने वाले मोहम्मद शमी भी टीम इंडिया का हिस्सा रहेंगे। शमी न्यूजीलैंड के खिलाफ शानदार गेंदबाजी करते हुए 54 रन देकर 5 विकेट झटके थे। अगर बात की जाए भारत बनाम इंग्लैंड के हेड टू हेड मैच की तो दोनों टीमें अभी तक 106 मैचों में आमने सामने हुई हैं, जिसमें भारतीय टीम सत्तावन मैच जीतने में सफल रही, तो वहीं इंग्लैंड की टीम ने 44 मैच अपने नाम किए। अगर बात की जाए तो दो मैच उसमें टाई रहे, वहीं तीन मैचों का रिजल्ट नहीं निकला। अगर बात करेंगे आप दोनों टीमों के, यानी कि इंग्लैंड और भारत के वर्ल्ड कप में रिकॉर्ड का, तो दोनों टीमें आठ बार भिड़ी हैं, जिसमें भारत को तीन मैचों में जीत मिली तो इंग्लैंड ने चार मैचों में बाजी मारी, वहीं एक मैच टाई रहा। यानी कि वर्ल्ड कप के मैचों में कहीं ना कहीं इंग्लैंड का पलड़ा वो भारी होता नजर आ रहा है। लेकिन जिस तरीके से कई प्लेयर भी कह चुके हैं, कई कोच भी कह चुके हैं, जो आपके ट्वेल्थ मैन होते हैं उनका बड़ा रोल होता है। जिस तरीके से अभी तक रिकॉर्ड रहा है, वो बड़ा रिकॉर्ड क्या भारत को वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल दिलाएगा? क्या भारत एक बार फिर से वर्ल्ड कप में अपने आप को लेकर आएगा, वर्ल्ड कप जीतेगा? तो आपको बताते चलें, इकाना स्टेडियम की तो भारत ने अभी तक यहाँ एक ही मैच खेला है। टीम इंडिया ने इकाना स्टेडियम में 6 अक्टूबर 2022 को एकमात्र वनडे मैच खेला था, जहां टीम इंडिया को 9 रनों से हार मिली थी। साउथ अफ्रीका ने 40 ओवर में तब दो सौ उनचास रनों का स्कोर खड़ा किया था। जवाब में खेलने उतरी टीम इंडिया 240 रनों पर अपने 8 विकेट गंवाकर मैच गंवा दी थी। लेकिन इस वर्ल्ड कप में जिस तरीके से विराट कोहली का शानदार फॉर्म है, पूरे वर्ल्ड कप में जितनी टीमें खेल रही हैं आप देखेंगे सबसे अच्छी इकॉनमी इस समय जसप्रीत बुमराह की है, और जिस तरीके से आपके ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा उनकी सबसे अच्छी है। तो इंडिया की टीम कहीं ना कहीं इस मैच में चढ़कर खेल रही है। जिस तरीके से पारी की शुरुआत करने आते हैं आपके हिटमैन Rohit Sharma, शुभमन गिल, दोनों के बीच अच्छी साझेदारी होती है और पावर प्ले का बखूबी फायदा उठाते हैं। फिर नंबर तीन पर जिस तरीके से आपके the run chase master Virat Kohli इस समय विराजमान है, एक ही शतक दूर है वो सचिन के रिकॉर्ड की बराबरी करने के लिए, और हो सकता है इस मैच में वो कारनामा भी कर लें। अगर बात की जाए के एल राहुल की शानदार फॉर्म में है, अपने पांच मैचों में केवल एक मैच में वो आउट हुए हैं, बाकी हर मैच में वो not out गए हैं, टीम को जीत दिलाकर गए हैं। फिलहाल वर्ल्ड कप से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।